नमस्कार दोस्तों, India Ki Baat में आपका स्वागत है। मैं भाषा और आज मेरे साथ तीन अहम मुद्दों पे चर्चा करने के लिए मौजूद हैं प्रज्ञा और मुकुल। आज जिन मुद्दों पे हम चर्चा करने जा रहे हैं वो ऐसे मुद्दे हैं जिनको लेकर पिछले कुछ समय से लगातार मीडिया में सनसनी मची हुई है। पहला मुद्दा जो शायद हम सबके लिए बहुत अहम है, भारतीय लोकतंत्र के लिए बहुत खास है, वह है Ayodhya और नागरिकता संशोधन कानून। जी हां, 2024 सबसे बड़ी खबरें हैं कि Ayodhya में 22 जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा होगी RamMandir में रामलला की मूर्ति की, और उसे लेकर लगातार खबरें बनी हुई हैं, लगातार कवरेज आ रही है पूरे अखबार और मीडिया में, सिर्फ और सिर्फ all road goes to Ayodhya है। लेकिन साथ ही साथ अचानक ही केंद्र सरकार ने बताया कि लोकसभा चुनाव जो 2024 में होने हैं उससे पहले वह नागरिकता संशोधन कानून CAA लागू करेंगे। 2019 में ही इसे पारित कर दिया गया था और 5 साल के इंतजार के बाद इसे लागू करने की घोषणा की गई है। इसके क्या मायने हैं, क्यों ये दाव खेला गया, पहला मुद्दा यह। और दूसरा मुद्दा है देश की राजधानी दिल्ली, यहाँ के मुख्यमंत्री केजरीवाल, लंबे समय से उनके ऊपर गिरफ्तारी का एक तरह से कहिए कि दो धारी तलवार लटकी हुई है। ED सम्मन एक के बाद एक हो रहे हैं, वह पेश नहीं हो रहे हैं। और आप देखिए कि केजरीवाल के बहाने सिर्फ केजरीवाल ही नहीं, देश में अनेक जो विपक्षी सरकारों की पार्टियां हैं, सरकारें चल रही हैं, उनके ऊपर तलवार तेजी से बढ़ रही है, गिरने गिरने को है, चाहे तेजस्वी का मामला हो, ममता बनर्जी से प्रेम जग जाहिर है। और इसमें जिस तरह से जो तमाम एजेंसियां काम कर रही हैं, वह क्या एक बड़ा चैलेंज 2024 में जो भारत का संघीय ढांचा है उसमें कोई परिवर्तन की आहट दे रहे हैं, इस पे हम चर्चा करेंगे। और तीसरा मुद्दा जो बहुत खास है, वह इसलिए कि उसका भी कनेक्शन 2024 में होने वाले चुनाव से है, वह है BharatJodoNyayYatra, जो RahulGandhi शुरू करने जा रहे हैं Manipur से मुंबई तक। 66 दिन, 66 डेज में यह सफर वो पूरा करेंगे। लेकिन सवाल यह है कि इसका कुछ असर पड़ेगा चुनावी सियासत पर, या फिर इसी तरह से एक फील गुड की भावना Congress और बाकी देश में आएगी। यह बहुत सुलगते हुए सवाल हैं जिन पर हम चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम रुख करेंगे कि आखिर ऐसा क्या है, क्या मोदी जी को सिर्फ Ayodhya Ayodhya में पूरा का पूरा जो पीआर चल रहा है उस पर भरोसा नहीं। आखिर क्यों नागरिकता संशोधन कानून को चुनाव से ठीक पहले लागू करने की घोषणा की गई? इस दांव के पीछे है क्या? क्योंकि हम सब जानते हैं कि नागरिकता संशोधन कानून 2019 में जब आया था तो उसने बड़े पैमाने पर देश भर में उथल-पुथल पैदा की थी। खास तौर से मुस्लिम समाज में जिस तरह की आशंकाएं और आक्रोश आया, शाहीन बाग जैसा आंदोलन आया, जिससे उस समय लगा था कि सरकार ने उसे तुरंत लागू नहीं किया। तो ऐसा क्या है कि Ayodhya और Ayodhya के साथ नागरिकता संशोधन कानून क्यों यह दांव खेल रही है मोदी सरकार? इस पर क्या है पंच? मुकुल, आप बताइए।
भाषा, मेरा मानना है कि Ayodhya प्लस CAA एक पूरा पैकेज है और मोदी सरकार कभी भी एक मुद्दा लेकर नहीं चलती और खासतौर से उसे लग रहा है कि केवल राम भक्ति से या राम से उसका बेड़ा पार नहीं होने वाला है, इसलिए वो उसमें CAA का तड़का लगाना चाहती है। जो एक, जैसे आपने कहा भी, एक मुस्लिम वर्ग में एक जिस तरह की आशंकाएं और आक्रोश था, वो चाहती है कि RamMandir एक भक्ति आंदोलन, एक हिंदुत्व वो चलता रहे, साथ ही एक मुस्लिम के भीतर भी एक आक्रोश, एक बेचैनी रहे। तो पूरा का पूरा इसलिए ये लाया गया है कि हिंदू मुस्लिम का तड़का इस चुनाव में लगाना है।
प्रज्ञा, क्या है आपका पंच?
भाषा, मेरा मानना है कि ये सेक्युलर स्टेट, पूरे देश के सेक्युलर ढांचे और सेक्युलर राजनीति के लिए एक बहुत बड़ी परीक्षा है। क्या अब से जो भी होगा 2019 में तय हो गया था जब भाजपा की बहुत बड़ी जीत हुई लोकसभा चुनाव में, या विपक्ष कोई ऐसे मुद्दे उठाएगा जिनसे कि ये राजनीति का रुख बदलेगा? सही में तो ये ऑपोजिशन पार्टीज के लिए एक बहुत गंभीर विचार करने का समय है।
भाषा, इस पर क्या है आपका पंच?
मेरा बहुत साफ मानना है कि यह दोनों मुद्दे भारतीय जनता पार्टी और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के पुराने मुद्दे हैं, जहां पर एक तरफ RamMandir के इर्द गिर्द उन्होंने ध्रुवीकरण किया, फायदा हुआ, फायदा होगा, और साथ ही साथ उन्हें यह भी स्थापित करना है कि नागरिकता संशोधन कानून के तहत वह देश भर के मुसलमानों को एक संदेश देंगे कि आने वाले दिन कैसे होंगे। आपको दोयम दर्जे की नागरिकता की तरफ बढ़ाने का जो एक पुराना एजेंडा है उसे लागू करने के लिए बहुत निर्णायक कदम मोदी सरकार ने उठाया है। मुकुल, मैं सबसे पहले आपसे यह जानना चाहूंगी कि हम सब देख रहे हैं all road goes to Ayodhya, print media हो, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो, सिर्फ और सिर्फ RamMandir, RamMandir में ये हो रहा है, RamMandir को लेकर लाइनें लग रही हैं, सब कुछ हो रहा है, यानी बड़े पैमाने पर इसे लेकर तैयारियां हैं। और हम सब जानते हैं पंद्रह हजार करोड़ की परियोजनाएं भी घोष-, घोषित हो गई हैं। Ayodhya को एक विकसित नगरी के तौर पर, मतलब मॉडल सिटी के तौर पर पेश करने की तैयारी है।
ऐसे में जो नागरिकता संशोधन कानून ठीक यह कहते हुए कि हम 24 के चुनाव से पहले लाएँगे, यानी मैसेज किसके लिए है?
मैसेज बहुत साफ है, जैसे पहले भी अमित शाह जी ने, हमारे गृह मंत्री जी ने क्रोनोलॉजी समझाई थी। BJP की एक खास खासियत है उसके काम करने का तरीका, वो एक मुद्दे पर नहीं रहती। वो RamMandir का मुद्दा भी उसे चाहिए, उधर CAA जिससे जैसे मैंने कहा हिंदू मुस्लिम का तड़का लगा रहे, एक बेचैनी इस देश में कायम रहे। उसके अलावा उसके पिटारे में और भी कई चीजें होंगी। आप 24 तक देखेंगे कि वो नए नए नियम, नए नए कानून आ, किसी ना किसी तौर पर लाएगी। वो सारा एजेंडा फुलफिल इसकी आड़ में करना चाहेगी। उसे पता है कि आपने देखा जैसे अभी हिट एंड रन केस वो लेकर आई, उसमें उसे खुद ही रन करना पड़ा, हिट करने के बाद रन, लेकिन वो लगातार उसके पास पूरा जो एजेंडा है, पूरा जो एक उसे बनाना है कॉरपोरेट का ये देश, जो अपना हिंदुत्व प्लस कॉरपोरेट ये सब कॉकटेल जो है, उसके लिए उसके पास बहुत सारे मुद्दे हैं। और ये एक ऊपर से मुद्दा रहेगा जिससे एक पूरी भावनाएं बनी रहे, एक हिंदू मुस्लिम का तड़का चलता रहे और उसके भीतर वो नए नए नियम, नए नए कानून वो लाती रहेगी।
जी।
उसका यही एजेंडा है।
प्रज्ञा, आपने एक अहम बात कही कि जो सेकुलर स्टेट है, यानी धर्मनिरपेक्ष देश है, धर्मनिरपेक्ष देश में तो इस तरह से सरकार को सीधे सीधे RamMandir, एक धर्म विशेष के मंदिर से जिस तरह से एसोसिएशन है, हमारे पास लिस्ट है कि कौन कौन जाएगा और कौन कौन नहीं जाएगा, इसकी भी लिस्ट है। तो इतना बड़े पैमाने पे तो ध्रुवीकरण हो ही गया है और जो धर्मनिरपेक्षता की कहानी हम और आप पढ़ते हुए बड़े हुए देश के कॉन्स्टिट्यूशन में, वो तो कहीं दिखाई दे नहीं रही।
जी। बिल्कुल सही कह रही हैं आप भाषा, मैं आपसे हंड्रेड परसेंट एग्री करती हूँ, लेकिन मैं, हम लोग खबरों की दुनिया में रहते हैं तो मैं आपको बताती हूँ, कुछ ही दिन पहले इंडियन एक्सप्रेस के फ्रंट पेज पे दो खबरें थी RamMandir से। एक खबर थी जो गुप्ता कांड चल रहा है विदेश में, जो गुजरात के बिजनेसमैन है जिनको एक्स्ट्राडाइट करना चाह रही है अमेरिका, और वहीं नीचे उसी अखबार में उसी दिन छोटी सी खबर छप, छपी थी कि जम्मू कश्मीर में रहने वाले कुछ मुसलमान गांव हैं जिन्होंने अपने ही खर्चे से एक प्लेग्राउंड बनाया। क्यों? ताकि उनके जो बच्चे हैं वो कहीं आतंकियों के गिरफ्त में ना आ जाएं, वो उनके कैप्चर ना हो जाएं और कुछ ऐसा ना हो जाए उनके साथ, क्योंकि बेरोजगारी है। तो अब ये भी तो एक पहलू है मुसलमानों का इसी देश का। तो इस पहलू की बात अगर भाजपा नहीं कर रही है तो दूसरी पार्टीज करें। ये अखबार में खबर आई और वहीं दब गई, तो इसीलिए हम लोग ये आशंका रखते हैं कि शायद सेक्युलरिज्म का अब टाइम चला गया है या जा रहा है, क्योंकि इन मुद्दों पे कोई चर्चा नहीं होती।
<laughs>
एक ही
सेकुलरिज्म तो गाली बना ही दिया गया है एक तरह से।
लेकिन हाँ,
जी जी,
सेकुलर उसे सेकुलर और जन क्या क्या जी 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 तमाम
SoniaGandhi सोनिया SoniaGandhi ने कहा भी कि भाई आप सेकुलर शब्द को, सेकुलर जैसे पवित्र शब्द को आपने अपवित्र कर दिया है,
हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
उसको ऐसे उसको ऐसे बना दिया कि ये माइनॉरिटीज के लिए कोई चीज है, इसमें महिलाओं का पक्ष और हिंदुओं के लिए जो फायदे हैं सेक्युलरिज्म से जो उन्हें मिले हैं
बैड नेम कर दिया है। हम्म
नहीं, आपको एक और चीज मैं बताऊं कि जिस दिन ये फैसला आया था RamMandir का, उसी दिन मस्जिद के लिए भी फैसला आया था।
वो जी।
लेकिन मस्जिद बन रही है, नहीं बन रही है, उसकी जगह क्या है, क्या नहीं है, कौन क्या होगा, उसके बारे में चर्चा नहीं है।
लेकिन मुकुल देखिए, एक चीज़ जो मुझे लगता है कि जिस पे हम बात करें तो भी अच्छा रहेगा कि जो पूरा मीडिया है मतलब वो ऐतिहासिक रूप से कहाँ खड़ा है, उसके अलग अलग नाम देते हैं, कभी गोदी मीडिया हो जाता है, कभी टीवी पुरम हो जाता है, तमाम लोग कॉरपोरेट मीडिया हो जाता है, इस समय राम मीडिया है है ना,
कॉरपोरेट मीडिया, जी
जी।
Ayodhya मीडिया कह दीजिए, राम मीडिया है। तो इसमें जो चिंता की बात मुझे लगती है कि इतनी चीज़ें घटित हो रही हैं देश में एक साथ, लेकिन अगर आप कोई अखबार उठाइए, और यहाँ तो दिलचस्प है, हिंदी उठाइए, अंग्रेज़ी उठाइए, किसी भी भाषा को उठाइए, एक ही ढंग की खबरें हैं।
बिल्कुल।
एक एक दिन दैनिक जागरण में 24 खबरें छपती हैं।
एक एक तस्वीर कैसे,
तो
तो
एक एक मूर्ति की तस्वीर, एक एक दीवार की तस्वीर, एक एक कंगूरे की तस्वीर, वो लगातार,
नहीं तो मैं कह रही हूँ कि इससे इससे जो एक उन्माद पैदा हो रहा है, मतलब इससे आप नीचे तक देखिए, नीचे तक नीचे तक जो है,
वो उतना उन्माद नहीं हो रहा, उतना उन्माद नहीं हो रहा। नहीं, मैं बता रहा हूं, क्योंकि एक मानवीय प्रकृति कह लीजिए, उसकी आदत कह लीजिए, प्रवृत्ति कह लीजिए, उन्माद तोड़ने में बहुत था जो हमने देखा है बाबरी मस्जिद जब सन बानवे में गिराई गई, विध्वंस किया गया, जो उन्माद था वो उन्माद शायद उन्हें भी लग रहा है कि वो पैदा नहीं हो पाएगा और ये मंदिर ये कुछ दिन का ये होगा, उसके बाद लोग जाएंगे, एक शांति, तो उसमें कैसे एक अशांत वातावरण पैदा हो, इसलिए उन्हें कुछ कुछ नए मुद्दे चाहिए और वो एक पूरा का पूरा एक होल पैकेज।
मतलब प्रज्ञा आपको क्या लगता है कि ये
हाँ,
मेरे को लगता है पैकेज
कंप्लीट पैकेज है, CAA plus Ayodhya plus 370, नहीं
अभी और भी चीजें आनी है। हाँ
जी
370 हो चुका है
जी, तीन सौ सत्तर हो चुका है।
जी बिल्कुल पैकेज है, लेकिन इसमें उम्मीद की किरणें भी हैं। देखिए, ये सीधा सा सवाल बनता है कि सरकारी खर्चा, प्राइवेट खर्चा, ट्रस्ट का खर्चा, जिसके भी खर्चे से ये मंदिर बन रहा है, Ayodhya का डेवलपमेंट हो रहा है, जो भी प्रोजेक्ट आ रहे हैं, पंद्रह हजार करोड़ का आपने फिगर बताया ही है।
जी।
जब ये सरकार मस्जिद जब बन के तैयार हो जाएगी तो क्या ये सरकार उसका भी उसी धूमधाम से उद्घाटन करेगा? ये सवाल
देखिए ये सवाल
अच्छा, एक
देखिए
तो ये
और एक और
देखिए
हाँ
एक और चीज मैं बताऊं, एक
देखिए
हाँ नहीं नहीं,
और कि लोग जो धर्म धर्माचार्य हैं वो भी मतलब वो कह रहे हैं कोई भी आपका मकान भी हो तभी आप गृह प्रवेश करते हैं जब वो पूरा हो जाता है।
ये सवाल तो आप
अभी इस मंदिर के बनने में कम से कम दो साल लगेंगे जब ये संपूर्ण होगा, पर प्राण प्रतिष्ठा कितनी जल्दी है, है ना, ऐसी जैसे महिला आरक्षण कितनी जल्दी थी उसे लाने की, भले
जी। जी।
अरे मुकुल जी आप तो भूल ही जा रहे हैं, प्राण प्रतिष्ठा से ही तो 2024 की चुनावी वैतरणी होनी है।
ही वो दो हजार बत्तीस में कि हाँ, वही मैं कह रहा हूं कि अभी मंदिर पूरा नहीं हुआ है।
जी। हाँ।
और ये भी सुनने में आ रहा है कि लोग पूछ रहे हैं कि जो मूर्ति प्रकट हुई थी, रामलला जो प्रकट हुए थे वास्तव में, अगर वो प्रकट हुए थे, है ना, अगर तो वो मूर्ति कहाँ है, वही स्थापित होनी चाहिए थी,
नहीं नहीं देखिए अभी तो अभी तो
वो वो उन्होंने
तो अब नई मूर्ति क्यों है?
मीडिया में नहीं देखिए अभी मीडिया में तो चर्चा ये हो रही है कि श्याम होंगे या
जी, श्वेत
श्वेत हो गए।
श्वेत होंगे, तो मुझे लगता है कि ये सारी जो डिबेट है, लेकिन इसमें जो मैं पॉइंट्स देख रही हूं कि बहुत सोच समझ के इन्होंने नागरिकता संशोधन कानून को पेश किया इस तरह से कि 2024 से पहले हम लागू करेंगे।
होंगे।
भाई पारित हो चुका, पांच साल से आपके पास जेब में थी, आपके पास अकूत बहुमत है और आप चुटकियों में जो चाहते हैं वो कर देते हैं।
जी जी, नियम नियम आने हैं उसके। जी
तो इससे ऐसा लगता है कि उनका जो अभेद किला है 2024 का, वह तब तक पूरा नहीं होगा जब तक वो हिंदू मुसलमान नफरत वाला एजेंडा और मुसलमानों को थोड़ा डरा के रखना कि भाई तुम्हारी नागरिकता हम छीन सकते हैं, क्योंकि यह CAA उसी दिशा में बढ़ा हुआ कदम मुझे लगता है।
बिल्कुल वही वाली बात। बिल्कुल बिल्कुल।
जी,
जी जी।
आ,
आइए अब हम चलते हैं दूसरे मुद्दे की तरफ, क्योंकि दूसरा मुद्दा भी बहुत खास है। जैसा कि हम सब देख रहे हैं, RamMandir के बाद जो दूसरी सबसे बड़ी खबर है वह यह है, दिल्ली के मुख्यमंत्री ArvindKejriwal, केजरीवाल, केजरीवाल की गिरफ्तारी, ED, भ्रष्टाचार, लगातार इसी पे चर्चा है। लेकिन सिर्फ मामला केजरीवाल का नहीं है, देश में जहां-जहां विपक्षी पार्टियों की सरकारें हैं उनके नेता निशाने पर लंबे समय से हैं। तेजस्वी का मामला देख लीजिए, या फिर झारखंड पर भी उसी तरह से तलवार घिरी हुई है। सीधा सवाल यह है कि यह मुद्दा जुड़ा हुआ है संघीय ढांचे से। संघीय ढांचा यानी जो फेडरल स्ट्रक्चर कॉन्स्टिट्यूशन ने बनाया है कि केंद्र सरकार और राज्य सरकारें दोनों के जो अपने अधिकार हैं वह क्या हैं। इस पर प्रज्ञा, आपका क्या पंच है?
भाषा, मुझे लगता है कि जो केजरीवाल दिल्ली सरकार का जो पूरा मामला चल रहा है कि वो अरेस्ट होंगे या नहीं होंगे, इससे हम एक सीख ले सकते हैं कि एक ऑपोजिशन का रवैया कैसा होना चाहिए। भाई लड़ेंगे या मर, और मरेंगे या सिर्फ सरकार जो कर रही है वही होगा।
मुकुल, कैसे देखते हैं, क्या है आपका पंच?
मेरा मानना है कि ये पूरा एक विपक्ष विहीन चुनाव, विपक्ष विहीन लोकतंत्र, विपक्ष विहीन देश बनाने की तरफ़ हम बढ़ रहे हैं। उसमें एक ही व्यक्ति का राज होगा, राजदंड स्थापित हो ही चुका है। और मैं इसमें साथ में जोड़ूँगा कि इसमें एजेंसियों के लिए भी विश्वास का संकट पैदा हो गया है, जो हमारे देश और लोकतंत्र संविधान के लिए अच्छा नहीं है। भाषा आपका पंच।
देखिए, मेरे, मुझे तो देख के बस यही याद आता है, मैं ही मैं हूं, दूसरा कोई नहीं। तो मोदी जी की दृढ़ संकल्पना है कि पूरे देश में सिर्फ और सिर्फ प्रधानमंत्री के तौर पे और मुख्यमंत्री के तौर पर वह रहें और उनकी पार्टी रहे। संघीय ढांचा बेचारा कहाँ है, क्या अधिकार हैं और कौन बचाएगा, यह सबसे बड़ा यक्ष प्रश्न है भारतीय लोकतंत्र के सामने इस समय। प्रज्ञा, जो दिखाई दे रहा है और जिस तरह से लगातार सनसनी बनी रहती है कि बस अब गिरफ्तार हुए, तब गिरफ्तार हुए, मीडिया घर के बाहर पहुंच जाता है, लाइव कवरेज कटने लगती है, बताया जाता है कि ऐसे रोड बना दिया गया है, आम आदमी नहीं जा सकता, मीडिया के लिए यह जगह है जहां से वो केजरीवाल को गिरफ्तार होते हुए दिखाएंगे।
इतनी हड़बड़ाहट जो है कि केजरीवाल के ऊपर किसी भी तरह से उन्हें गिरफ़्तार किया जाए, जबकि सब लोग जानते हैं कि उनके दो दो मंत्री इस समय जेल में हैं, एक सांसद जेल में हैं, सिर्फ़ एक ही लीकर घोटाले पर।
जी। जी।
तो केजरीवाल इतनी बड़ी फास्ट क्यों?
देखिए भाषा जी, बहुत ही विचित्र एक समस्या है कि सब मान के चल रहे हैं कि केजरीवाल जी अरेस्ट होंगे। जो भाजपा के सपोर्टर हैं वो इसे खुशी से देख रहे हैं और जो उनको सपोर्ट नहीं करते हैं वो कह रहे हैं देखिए लोकतंत्र को खतरा है। वाकई में ये जो पूरा नज़ारा है उनके घर के बाहर का, जो टीवी में भी आ रहा है, आम आदमी पार्टी इस चीज को लेके काफी शोर मचा रही है। अगर ये हो जाता है, वो अरेस्ट हो जाते हैं तो कह, वो, वो कहेंगे कि देखिए हमने कहा ही था कि ये होने वाला है। अगर वो ना हुए तो फिर ये एक मॉडल की तरह बन सकता है कि आप शोर हल्ला मचाइए और किसी ना किसी तरह से जो एजेंसियों का जो प्रकोप है आजकल लोगों के ऊपर वो कम हो जाए।
<laughs> आ, मुकुल जो एजेंसियाँ हैं और खास तौर से जो दिखाई दे रहा है कि तेजस्वी तेजस्वी निशाने पर हैं, ममता बनर्जी निशाने पर हैं, आ, हमें तो ये भी दिखाई दे रहा है कि हेमंत सोरेन कब तक रहेंगे, आ, इसको लेकर तमाम कयासबाजी हो रही है। यहाँ तक कि तमिलनाडु सरकार को जिस तरह से परेशान किया जा रहा है, केरल सरकार को जिस तरह से परेशान किया जा रहा है, इस तरह का तो इतिहास देखा ही नहीं कभी।
वो हाँ तो भाषा जैसे मैंने कहा था पहले भी कि BJP के एजेंडे में बहुत सारी चीज़ें हैं, वो एक साथ कई चीज़ें करेगी जिससे किसी को, विपक्ष को संभलने का मौका ना मिले और जनता को सोचने का मौका ना मिले। मंदिर हो गया, CAA हो गया, विपक्ष, केजरीवाल गिरफ्तार, तेजस्वी, ED, सोरेन, तमाम, मतलब ये एक बड़ा एक केओस पूरा एक देश में हो जाए और लोगों को कुछ समझ में ना आए और लोगों पर लगे कि विपक्ष आ, कुछ है नहीं और है तो भ्रष्टाचारी है और जेल में है। जब बड़े लीडर जेल में चले जाएँगे तो वाकई में उनका चुनाव प्रचार प्रभाव, पहले वो अपना केस देखेंगे या चुनाव देखेंगे। तो ये पूरा का पूरा एक पूरा उन्होंने एक पिटारा बनाया है, एक तरकश बनाया है जिसमें कई तरह के तीर हैं। पर मैं ये कह रहा हूँ कि एजेंसियों का संकट, जैसे आपने पहले भी कहा कि केंद्र और राज्य के अपने अपने अधिकार, तो संविधान पर संकट तो है ही, संघीय ढांचे पर हमला है ही, ये सीधा सीधा। एजेंसियों का मैं लगातार अभी आज ही जब मैं शुक्रवार को हम बात कर रहे हैं तो हमने ये खबर देखी कि पश्चिम बंगाल में ED की टीम जाती है टीएमसी के नेताओं को कहीं छापा मारने, और उस पर जनता हमला कर देती है, उनके सपोर्टर हमला कर देते हैं। तो एजेंसी को लेकर इतना अविश्वास, इतना विश्वास का संकट कि ये कहीं आ, हर राज्य में, हर गली मोहल्ले में इस तरह से ना दिखाई दे कि आपकी ED या CBI जा रही है और लोग हमला कर रहे हैं या सपोर्टर हमला कर रहे हैं। तो इससे क्या होगा? इससे हमारी एजेंसियां, जिन्हें हम स्वायत्त कहते हैं, जो स्वायत्त हैं, हाँ कहते थे, हाँ, तो वही वाली स्थितियां आ गई हैं और इससे एक लॉ एंड ऑर्डर की भी स्थिति पैदा होगी
कहते थे।
जी।
और विपक्ष के लिए भी है कि करो या मरो, अब या तो जेल में जाओ या काम करो।
अच्छा, लेकिन प्रज्ञा ये बताइए, लेकिन प्रज्ञा ये बताइए कि शासन करने में क्या मजा आएगा जब विपक्षी नहीं रहेगा?
दूसरी
क्योंकि लोग कह रहे हैं कि भाई विपक्षहीन चाहिए, मतलब कोई सरकार ही नहीं रहेगी तो कोई दुश्मनी नहीं है आपके लिए टकराने का, कोई चैलेंज ही नहीं है, तो बड़ा मोनोटोनस सा नहीं हो जाएगा? क्योंकि जैसे हम बात करते रहे हैं अभी तक कि भाई सामने कोई भी हो, कमजोर ही सही, लेकिन आप टकराएंगे तभी आपका छप्पन इंच की छाती, या अभी आप लक्षद्वीप में गए वहां पे आपने लाइफ जैकेट पहन के डुबकी लगाई, वो
जी।
जी।
सारे दृश्य हैं, तो वो बड़े एक ही तरफा हो जाएंगे अगर एक ही रंग हो जाएगा तो।
जी।
इस एक रंग में तो बड़ी मोनोटोनस है, उसमें विविधता कैसे आएगी और लोग क्या इसी घेरे में रहेंगे?
नहीं देखिए, विविधता तो पॉलिटिकल विविधता शायद कम हो जाए, विविधता तो देश की रहेगी, लेकिन जो विविधता है वो मार्जिन्स में चली जाएगी। ये खतरा दरअसल बहुत गंभीर है। और आज जो पॉलिटिकल पार्टीज हम इंडिया अलायंस में भी देखते हैं, कहीं ना कहीं उनके मन में ये है कि देखिए मोदी की पार्टी तो बहुत बड़ी हो रही है, फैल रही है, शायद कुछ भी हो जाए 2024 में, लेकिन हम अपनी जो एक टेरिटरी है उसको शायद बचा के रखें, शायद हम फिर बाद में तैयार होके लड़ेंगे।
हम्म।
तो ये जो विविधता की जो आप बात कर रहे हैं वो शायद भाजपा भी चाहे।
एक संक्षेप में सवाल आपसे मुकुल और प्रज्ञा, आप दोनों से। सब हमले हो रहे हैं, सब हमलों से इंडिविजुअली निपट रहे हैं। केजरीवाल पर हमला तो केजरीवाल निपट रहे हैं, Congress के लीडर्स आपस में खुश हो रहे हैं, कई लोग तो ट्वीट भी कर दे रहे हैं। ममता बनर्जी और Congress के भीतर वैसे ही चल रहा है, हेमंत सोरेन के साथ भी उसी तरह का है। इंडिया गठबंधन है कहां जब इतने हमले हो रहे हैं?
हाँ, नहीं, ये ये आपका बड़ा महत्वपूर्ण सवाल है, लेकिन मैं इसमें एक बात जोड़ना चाहूंगा जो विविधता उसकी, देखिए चक्रवर्ती सम्राट तभी बनेंगे, है ना। अश्वमेध का घोड़ा तो छूट चुका है, चक्रवर्ती सम्राट हिंदू राष्ट्र, उसके बाद बहुत सारे दुश्मन हैं, बहुत सारे दुश्मन हैं उनके पास जिन्हें उन्हें निपटाना है। तो एक तो ये वाली बात है। दूसरा, आपने जैसे कहा कि इंडिया गठबंधन की बात वो कहाँ है, ये इन्हें समझना पड़ेगा और शायद अभी मुझे लगता है नहीं समझ में आ रहा, पर थोड़ा थोड़ा समझ में तो आ रहा है।
मतलब दिन कितने बचे हैं?
हाँ, नहीं, जो भी है, अगर नहीं समझ में आएगा तो वो है कि फिर वो दास्तां भी दास्तानों में नहीं मिलेगी, वो टाइप मिलके तो लड़ना होगा। वैसे जैसे अभी अभी केजरीवाल उससे पहले बयान आया था कि हम बहुत सारी सीटों पर लड़ेंगे, हम यहाँ सीट नहीं देंगे, हम वहाँ सीट नहीं देंगे, हम जगह। अब उनका बयान आ, आप आजकल में देख रहे हैं कि जितनी सीटें मिलेंगी हम उस पर लड़ेंगे। तो मुझे लगता है इन्हें सबक मिल रहा है, समझ में आएगा कि अगर एक साथ नहीं आए तो फिर आ, कुछ नहीं।
प्रज्ञा, आपको क्या लगता है कि इंडिया गठबंधन को कुछ समझ आ रहा है, कुछ सीख आपको दिखाई दे रही है?
देखिए, ये तो मुझे नहीं लगता कि उनको ठीक से ये बात समझ में आई है कि जो उनका खुद का अस्तित्व है उसको बचाते बचाते अलग-अलग जो पार्टियां हैं वो ये पाएंगी कि फिर कुछ नहीं बचा गठबंधन का। ये मुझे एक बिल्कुल आशंका लगती है कि इंडिया अलायंस उस तरह बैठ नहीं पाया जिस तरह से, मतलब देखिए छह महीने होने को आए और सीट शेयरिंग की चर्चा यही होती है कि हम सीट शेयरिंग की चर्चा करेंगे।
जी, तो हम इस पे देखते हैं कि
नहीं, एक और चीज इसमें जोड़ दूं, मुझे लगता है कि विपक्ष से ज्यादा संजीदा देश की जनता है।
और यूपी के चुनाव में भी हमने देखा तमाम पार्टियाँ नहीं लड़ रही थी, जनता लड़ रही थी और जनता ने
बिल्कुल बिल्कुल।
आपको सीटों आपको सीटों की बात कर रहे हैं, यहाँ हम लोकसभा की बात कर रहे हैं, जहाँ पर जो सत्ताधारी पार्टी है BJP
लड़कर हाँ। नहीं, लोग नहीं नहीं, मैं ये कह रहा हूँ, मैं ये कह रहा हूँ कि जनता में ज़्यादा संजीदगी और ज़्यादा आशंकाएँ इस देश और लोकतंत्र संविधान को लेकर हैं बशर्ते इन पार्टियों के।
जी।
पार्टियाँ अभी अपना अपना हित सोच रही हैं, लेकिन आम लोगों में हाँ।
जी, लेकिन चुनाव, लेकिन लेकिन मुकुल, चुनाव पार्टियाँ ही लड़ती हैं और और अभी अभी की स्थिति में अब हम चलेंगे अपने तीसरे मुद्दे की तरफ़, जो भी एक बहुत अहम मुद्दा है, वह जुड़ा हुआ है सीधे सीधे एक और यात्रा से।
हाँ यही एक मुश्किल है। जी।
देश ने देखा राहुल गांधी की यात्रा कन्याकुमारी से कश्मीर, यानी के टू के थी, अब Manipur टू मुंबई यानी एम टू एम है। छाछठ दिन की यात्रा, BharatJodoNyayYatra है यह। सवाल सबसे बड़ा है कि इससे हासिल क्या होगा? क्या यह Congress के लिए एक फील गुड है या इसमें कुछ चेंज होगा? मुकुल, आपका क्या है पंच?
आ, मेरा पंच ये है कि अगर ये Congress या राहुल गांधी की यात्रा की बजाय इंडिया गठबंधन की यात्रा होती इस समय, उसके लीडर्स कुछ एक यात्रा जिस तरह चुनावी यात्रा एक इसे करते, बाकायदा एक अपना एजेंडा लेकर, तो मुझे लगता है ये बेहतर होता।
प्रज्ञा, क्या है इसमें आपका पंच?
भाषा ये यात्रा का समय है कि चुनाव का समय। चलिए Congress पार्टी ने जो तय किया वो किया, लेकिन जो पिछली यात्रा भारत जोड़ो यात्रा में राहुल गांधी कहते हुए सुनाई दिए कि ये वोटों के लिए नहीं है, तो मेरे को लगता है कि उन्हें वोट भी मांग लेना चाहिए, क्योंकि वोट मांगने पे ही मिलता है।
तो भाषा इस पर क्या है आपका पंच?
मुकुल, मेरा बिल्कुल साफ मानना है कि इस यात्रा के दौरान सिर्फ अच्छी अच्छी बातें कहना और यह कहना कि मोहब्बत की दुकान खोलना है, इनसे काम नहीं चलेगा। कंक्रीट चुनावी प्रचार कीजिए राहुल जी, और 100 एमपी सीट्स पे जहाँ आप जा रहे हैं वहाँ जीत का जुगाड़ करिए ताकि विपक्ष बचा रहे। आ, प्रज्ञा, एक बात जो दिखाई दे रही है, BharatJodoyatra हुई और अब बताया जा रहा है कि तेलंगाना की जो जीत है उसमें BharatJodoyatra का एक योगदान है। अब लेकिन वही योगदान मध्य प्रदेश में क्यों नहीं दिखाई दिया, राजस्थान में क्यों नहीं दिखाई दिया, छत्तीसगढ़ में क्यों नहीं दिखाई दिया, यह एक बहुत बड़ा सवाल है।
जी।
और सवाल यह भी है जो आपने कहा भी अपने पंच में कि बहुत देर हो गई है। आप बहुत अच्छी बात है कि Manipur से शुरू कर रहे हैं, इसके लिए हम सबको शुक्रगुजार होना चाहिए Congress का और खासतौर से राहुल गांधी का, क्योंकि वही जब Manipur जल रहा था तो वहां पहुंचने का उन्होंने साहस किया। लेकिन सवाल है कि चुनाव तो चुनाव है और चुनाव में जीत के बिना तो आप कोई चेंज नहीं ला सकते।
जी। बिल्कुल, और इसके लिए Congress के लिए बहुत ज़रूरी है कि वो एक ऑल्टरनेट मॉडल जिसकी चर्चा वो कर, कर कहते हैं कि हम ऑल्टरनेट मॉडल देंगे, पर वो है क्या? आप मसलन देखिए, राजस्थान के चुनाव में 10 लाख की इंश्योरेंस स्कीम के बदले में उन्होंने कहा 50 लाख की इंश्योरेंस स्कीम। कितने ऐसे लोग होंगे जिनको 50 लाख की बीमारी होने वाली है। तो इस जो भाजपा की जो भी प्लान है उसके बदले में तो आप यही कहेंगे ना कि हम पब्लिक फंडेड हेल्थ केयर देंगे, आपको एजुकेशन देंगे। भाई आप हमेशा दूसरे देशों से तुलना करते हैं कि वो आगे निकल गए, हम पीछे रह गए। आप भाजपा को ब्लेम करते हो कि वो हमें पीछे ले जा रहे हैं, लेकिन आगे बढ़ने का तरीका तो एजुकेशन, हेल्थ केयर इन्हीं चीजों से है ना।
लेकिन मुकुल, जो प्रज्ञा कह रही है, मैं उनकी बात से इसलिए सहमत नहीं हो रही हूँ क्योंकि अब दरअसल चुनाव इन मुद्दों पे हो ही नहीं रहे, जनता इन मुद्दों पर वोट नहीं दे रही है, क्योंकि छत्तीसगढ़ में तो बहुत सी योजनाएँ थी और बताई जा रही थी कि बहुत कारगर हैं। नरेशन बिल्कुल दूसरे ढंग का है। मेरा सीधा सवाल आपसे, आपको क्या लगता है ये BharatJodoNyayYatra अपना एजेंडा सेट कर पाएगी चुनाव जीत का? मोदी जी ने तो सेट कर दिया है, हमने RamMandir पे चर्चा की, हमने चर्चा की CAA पर 370, यहाँ से क्या होगा?
नहीं, जैसे आपने भी पहली बातचीत में कहा था कि सारे रास्ते Ayodhya की तरफ जा रहे हैं, तो कोई रास्ता तो Manipur से लेके मुंबई तक या पहले कन्याकुमारी से कश्मीर तक गया। ये हमें एक एक भारत एक देश के तौर पर, एक लोकतंत्र के तौर पर देखें तो ये अच्छी बात है और यात्राओं का हमेशा अच्छा असर होता है। आ, कुछ यात्राएँ विध्वंस के लिए निकाली गई, उनका भी असर हुआ, ऐसा नहीं पूरा माहौल उन्होंने बदला, चाहे वो यात, रथ यात्रा थी, पर जो जोड़ने के लिए सकारात्मक ढंग से होती हैं उनका फायदा होता है। लेकिन जैसे मैंने पहले कहा कि काश ये इंडिया की यात्रा, गठबंधन की यात्रा होती, और इसमें जैसे आपने कहा सीधा चुनावी एजेंडा ही लेकर जाना, इसे आप ये समझिए कि उन्हें रैलियां भी करनी थी, रैलियां करनी थी, पूरे देश में चुनाव होना लोकसभा का, तो ये रैली ना करके एक यात्रा हो गई।
जी।
इस यात्रा का और भी इंपैक्ट तभी पड़ेगा जब वो अपना एजेंडा, जो इंडिया का एजेंडा है जिस पर वो आगे चुनाव लड़ने जा रहे हैं। मैं जैसे मैंने पहले भी एक बार कहा कि न्याय यात्रा इसका नाम था, जोड़ो इसमें अब आया है भारत जोड़ो, जोड़ दिया। तो न्याय यात्रा में भारत में हो रहे अन्याय या वर्गों पर हो रहे अन्याय, जनता पर हो, हो रहे अन्याय की ही बात नहीं करनी राहुल गांधी को, वो न्याय कैसे डिलीवर कर पाएँगे, न्याय कैसे दे पाएँगे वो बताना है, क्योंकि अन्याय का तो हमें सबको पता है।
और लेकिन एक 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 जो दिक्कत मुझे प्रज्ञा इसमें दिखाई दे रही है कि आपने अपना रूट तय कर लिया, यानी बाकी जो भारत है वो छाछठ दिन राहुल गांधी और Congress के फोकस में नहीं रहेगा।
जी
यहाँ जो दिक्कत दिखाई दे रही है BharatJodoyatra में भी जो दिखाई दी कि सारा फोकस, क्योंकि आपके पास मशीनरी कम है, रिसोर्सेज कम है, आप फंडरेजिंग कर रहे हैं एज अ पार्टी, तो बाकी राज्य, क्योंकि बहुत अहम हिस्सा भारत का ऊपर और नीचे का, जहाँ से सबसे ज्यादा सीटें आती है, नहीं
हाँ, पर वो शायद उन्हें यही लगता है कि नहीं लगता है उन्हें भारत जोड़ो में ये कवर हुआ। ये जो राज्य छूट गए थे, गुजरात छूट गया था, यूपी छूट गया था, अब यूपी में 11 दिन है वो, तो करीब 20 जिले वो कवर करेंगे।
जी।
तो जो राज्य छूट रहे थे, मुझे लगता है कि ये कवर, पर ये कंटिन्यूटी में अगर ये चलती रहती, अब ये बिल्कुल बस चुनाव का समय आ गया, इलेवेंथ आवर है, बिल्कुल चुनाव घोषित होने वाले हैं, चुनाव आयोग दौरा करने वाला है, और इसी RamMandir और इसी सब CAA के शोर में ही ये सब अनाउंस हो जाएगा, और मार्च अप्रैल अब मई तक तो सरकार बन ही
जी।
क्योंकि मुझे तो एक, मुझे एक दिक्कत जो दिखाई दे रही है इसमें कि एक तो आपने बहुत देर की, आपने सोचा था कि वो बहुत आराम से चुनावी एजेंडा लाएँगे, लेकिन हमें दिखाई दे रहा है कि पूरी तैयारी है सिस्टम की चुनाव कराने की, कभी भी घोषणा हो सकती है 22 जनवरी के बाद।
जानी है।
और उसके बाद अगर आपकी यात्रा चल रही है और चुनाव यहाँ पे घोषणा हो जाती है जिसकी प्रबल संभावना है, तब फिर इस यात्रा से इम्पैक्ट, क्योंकि देखिए मेरा कहना है कि इस समय जीत का मंत्र, चाहे आप लोकतंत्र की जीत करें चाहे आप न्याय की जीत करें, बिना चुनावी कर सकते।
और इसमें एक और चीज भी फर्क डालेगी कि जिन जिन राज्यों में जा रहे हैं और जिनमें दूसरी क्षेत्रीय पार्टियां हैं वो कितना सहयोग उन्हें, क्योंकि Congress की यात्रा है तो Congress को कितना देती है और उनके दो फाड़ नजर ना आए, पता चला कि वो वहां आए तो अखिलेश नहीं गए, यहाँ आए तो नीतीश नहीं गए, ये खबरें बनेंगी और उससे ये
बिल्कुल बिल्कुल। ये खबरों का सिलसिला जो चलेगा,
हाँ,
होगा कि इंडिया में फूट है और इनका किस तरह, तो ये भी एक बड़ा आ, मुझे लगता है Congress के सामने चुनौती है।
एक चुनौती रहेगी, एक चुनौती रहेगी।
मेरे को लगता है भाषा की डेवलपमेंटल ऑल्टरनेटिव Congress को देना ही पड़ेगा, इंडिया पार्टीज को देनी ही पड़ेगी, क्योंकि ऐसा नहीं है भाजपा भी तो फ्री में राशन बांट रही है। क्यों बांट रही है? क्योंकि वो कहीं ना कहीं एक्सेप्ट कर रहे हैं कि इकोनॉमिक सिचुएशन वैसी नहीं है जैसे हेडलाइन में आ रही है, तो है ना।
बेशक।
तो इसीलिए मैं कहती हूँ कि जो लोग Congress को वोट दे रहे हैं, आखिर वो क्यों दे रहे हैं?
हम्म
भाजपा कहती है कि Congress हमारे खिलाफ नफरत फैला रही है, पर ऐसा तो नहीं ना, लोग कहीं ना कहीं Congress को और दूसरी पार्टियों को भी समर्थन करना चाहते हैं, लेकिन आपको मॉडल देना पड़ेगा, आपको बताना पड़ेगा आपकी सरकार दूसरी सरकार जो चल रही है उससे कैसे अलग है।
हम्म
और माइक्रो मैनेजमेंट भी करना पड़ेगा, क्योंकि वोट के लेवल पर अगर अभी इन्हीं चुनाव को देखें तो Congress को कम वोट नहीं मिला है, लेकिन सीटें कम आई हैं, तो सीटें कैसे होंगी और उन जहां बहुत वो भी मतलब हर तरह का जिस तरह की बातें आ रही हैं।
क्योंकि BJP, देखिए BJP के पास मुकुल और प्रज्ञा बूथ लेवल का मैनेजमेंट और बाकी परसेप्शन लेवल का मैनेजमेंट जो प्री कॉर्पोरेट मीडिया है उसके जरिए एजेंडा सेटिंग बहुत तगड़ी है।
जी।
दिक्कत यह है कि इस समय Congress और पूरे इंडिया गठबंधन के पास कि उनके पास इस तरह का बूथ लेवल मैनेजमेंट से लेकर टॉप लेवल तक का कॉन्सेप्ट बनाना हमारे पक्ष में वेव है, उसकी तैयारी नहीं दिख रही और आपस में ही जो सर फुटौवल है वो इतनी तगड़ी हो गई है जिस समय हम और आप बात कर रहे हैं नीतीश जी कहाँ जाएंगे, बाकी लोगों की क्या स्थिति होगी, ममता और Congress की लड़ाई, यह अगर जनवरी तक सेटल नहीं होती तो मुझे लगता है न्याय की गारंटी कैसे ये यात्रा करेगी, कि बहुत बड़ा आ, सवाल रहेगा। बहुत बहुत शुक्रिया चर्चा में जुड़ने के लिए और बस आप लोगों से अपील है कि देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए न्यूज़ क्लिक और India Ki Baat, क्योंकि यह समय बहुत कठिन है। लोकतंत्र और लोकतंत्र में इस तरह की आवाजें आपके समर्थन से ही जिंदा हैं। नए साल में भी हमें आपका साथ चाहिए। शुक्रिया।